नमस्कार, हुँ आदर्चु, वेलकम तो आदर्च एजुकेशन सोसाइटी लो किट्स, हाव रूँ, स्टांडर्ड नर्सरी तोड़े वी आपे वेजिटेबल बनाएंगे किस में से? क्ले में से नाव किट्स, अब हम क्ले में से ब्रिंचल, चिल्ली and पीस बनाएंगे ओके? देखो किट्स, आज की एक्टिविटी है क्ले वर्ड क्ले यानि के मीटी मीटी से हम वेजिटेबल बनाएंगे क्या बनाएंगे? वेजिटेबल इसके लिए हमें मीटी चाहिए में क्ले में एसे थोड़ा सा क्ले रेना है फिर आपको क्या करना है एसे? बोल बनाना है देखो अच्छी तरशेब बन गया फिर एसे थोड़ा सा ब्रिंचल जैसा आपको शेप देना है एसे देखो उपर से थोड़ा पतला और निचे से थोड़ा एसे एसे आपको shape बनाना है फिर आपको water लेके एसे finishing कर देना है देखो अच्छी तरशे तो ये ब्रिंजल का shape बन गया अब ब्रिंजल का उपर का भाग बनाना है हमें देखो इसमें से थोड़ा सा ले लिया फिर आपको क्या करना है एसे करना है देखो फिर इसे finger से बनाना है आपको देखो किर्स एसे हमें होल करना है उपर का बाग एसे करना है हो गया फिर आपको क्या करना है जो नीचे का बाग ब्रिंजल का उसके उपर एसे लगा देना हमें और एसे कर देना है अच्छी तरशे हो गया देखो एस तरशे फिर आपको क्या करना है wooden stick की मदद से एसे कर देना है आपको पूरे ओर एसे देखो ओके या पूरा लाइन एसे फिर आपको क्या करना है थोड़ा सा उपर का बाग एसे कर देना है फिर आपको एसे कर देना है तो देखो यह क्या बना ब्रिंजल अब थोड़ी सी फिर से क्ले लेना है और उसमें से क्या बनाएंगे हम चिल्ली ओके बोल बनाना है देखो अच्छे तरशे देखो इसे बोल बनाना है फिर आपको क्या करना है इसे रोल करना है इसे ओवल शेप में फिर आपको इसे रोल कर करते जाना है फीर नीचे की ओर थोड़ा ऊशा एक रोल का उपर की ओर में करना है नीचे की और तो देखो एसा शेप बन जाएगा बन गया फिर आपको क्या क्या है थोड़ा-शा मोड देना यानिके इसे शेप देने ना है चिली का फिर आपको क्या करना है इसे बोल बनाने है small देखो इस तरशे फिर आपको इसे करना है इसा shape बनाना है नीचे की ओर ही आपको प्रेश करके इसा shape बनाना है बन गया फिर आपको इसे push करना है फिर आपको क्या करना है इसे finger रख देने इसमें और hole बनाना है finger से देखो इस तर हो गया होल ! ऐसे होल बना कि एसा सेप बनाए नाए उपर से ठोड़ा सा स्टीक चैसा सुषा फिर आपको क्या करना ये जो चिली हमने बनाए उसके उपर एसे रख देना है और इसे स्टीक कर देना है देखो चारो और फिर आपको क्या करना एसे चिपका दिया आमने फिर फिर से वुडन स्टिक से एसे आपको शेप दिना है जिक जेक वाला कुन्चा सेप एसे जिक जेक वाला शेप बनाना है इसके उपर जो हमने स्टिक किया है उस भाग पर एसे देखो चारो ओर एसे जिग जेक पेटन बना दिनी है ओके देखो एसे आमने जिग जेक पेटन कर ली फिर आपको क्या करना है उपर का एसा बनाना है तो ये बन गई चिल्ली देखो किट्स अब हाम पीस बनाएंगे यानि के मटर बनाएंगे तो सबसे पेले थोड़ा साकले लेकर हमें एसे चोटे-चोटे बोल बनाने स्मोल बोल बनाने एसे ओके यहाँ पे साइड में रख देते फिर से लेंगे आम थोड़ा साकले और एसे स्मोल बोल बनाएंगे आची तरशे देखो एसे स्मोल बोल बनाएंगे देखो एस तरह समें small roll बनाने फिर आपको थोड़ा सा again clay लेना है फिर आपको एसे roll बनाना है oval shape में लंबा वाला फिर आपको क्या करना है एसे देखो बीच में थोड़ा सा एसे कर देना है जग कर दें है एसे हो गई जग फिर आपको कैसा करना है एसे थोड़ा सा टन कर देना है इस तरशे फिर आपको एसे वोटर लेके एसे फिनिशिंग कर देना है फिर आपको क्या करना है जो छोटे बोले उसमें एसे रख देना है इसके बीच आपने जो जगा रखिये उसके बीच एसे रख देना है फिर एसे रख दिया फिर आपको थोड़ा सा एसे यहासे एसे कर देना है तो यह क्या बना है? मतर ओके? तो आज हमने कौन से एक्टिविटी की? कले की उसमें क्या बना है वेजिटेबल्स में? ब्रिंजल, चिली, और पीज यानि के मतर चिली यानि के मिर्च और ब्रिंजल यानि के बेंगन आपको भी ऐसे एक्टिविटी करने है गर पे तेंक यू फोर जोइनिंग आस